Hello everyone, welcome to my channel. ये हमारे वीडियो का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हमने इस ब्लाउज़ की ड्राफ्टिंग सीखी थी और इस पार्ट में हम इस ब्लाउज़ की stitching करना सीखेंगे। तो वीडियो की पूरी डिटेल्स जानने के लिए आप वीडियो के एंड तक बने रहें। चैनल को like, subscribe and bell icon पर ज़रूर से क्लिक करें। तो सबसे पहले हमने फर्मे को रखकर अस्तर और मेन फैब्रिक दोनों की कटिंग कर ली है। जो हमारा मेन फैब्रिक है वो एक्स्ट्रा कट होगा, लेकिन जो अस्तर है वो हमें कट टू कट कट करना है। अब इसके बाद हम इन दोनों को आपस में जॉइन करेंगे। इसके लिए इस तरह से अस्तर को मेन फैब्रिक पर फिक्स करके पॉइंट टू फाइव की स्टिच चारों तरफ लगाकर हम इसे फिक्स करेंगे अस्तर के साथ। ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है, इसके हमें टू टू पीस कट करने हैं। इस पर भी हमें पॉइंट टू फाइव की स्टिच लगाकर अस्तर के साथ फिक्स कर लेना है। तो इस तरह से एक पार्ट में मैं आपको स्टिच लगाकर दिखा रही हूँ। इसी तरह सारे बाकी के ब्लाउज़ के पीसेस हैं वो हमें रेडी कर लेने हैं। ये हमारा बैक वाला पार्ट है जिस पर हम स्टिच लगा रहे हैं। तो पूरे ब्लाउज़ में इस तरीके से हमें स्टिच लगा के अस्तर को फिक्स कर लेना है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हमारा उसे हम कट करके निकाल देंगे इस तरह से। सारे पार्ट्स को हमें इसी तरह से रेडी कर लेना है। ये हमारा बैक पार्ट रेडी हो गया है। एक बार इसे फोल्ड करके आप अच्छे से चेक करेंगे, अगर एक्स्ट्रा कहीं से निकल रहा है तो वो आप इसे कट कर देंगे। ये एक पार्ट और है हमारे ब्लाउज़ का, तो इसे भी हम इसी तरीके से पॉइंट टू फाइव के स्टिच लगाकर रेडी कर लेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है हमारा मेन वो कट करके निकाल देंगे। तो ब्लाउज़ के सारे पार्ट्स आपको इसी तरीके से रेडी करने हैं, उसके बाद ही हम इसे स्टिच करेंगे। तो ये हमारे रेडी कर लिए हैं। ये हमारे आगे का फ्रंट पार्ट है और आप प्रिंट्स का खासकर ध्यान रखें, जिस तरीके से आपका प्रिंट है उसी तरीके से आपको ब्लाउज़ की कटिंग करनी है मेन फैब्रिक पर। ये हमारा बैक वाला पार्ट है, तो सबसे पहले हम बैक वाले पार्ट को रेडी करेंगे। यहाँ हम इसमें डार्ट्स डाल रहे हैं। डार्ट्स डालने के लिए सबसे पहले आप सेंटर में एक स्टिच डाल दें, इससे डार्ट डालना इजी हो जाएगा। उसके बाद इसे इस तरीके से फोल्ड करके और आपको डार्ट डालनी है और यहाँ पर आपको कोना नहीं बनाना है, स्लाइड सा राउंड लेके आपको ये डार्ट कंप्लीट करनी है। ध्यान रखिए डार्ट में किसी भी तरह का आपका कोना नहीं बनना चाहिए। तो यहाँ पे हल्का सा राउंड लेना है और ये डार्ट हमने कंप्लीट कर दी है। इसके बाद हम यहाँ पर छोटा कट लगाएंगे ताकि ये इजीली फोल्ड हो जाए और हमारा ब्लाउज़ उठा उठा ना रहे। अब यहाँ पर हम एक बार इसे प्रेस कर देंगे। जो डार्ट का फेस है वो बाहर की तरफ होगा, मार्जिन की तरफ। अब हम इस पर एक बार अच्छे से प्रेस कर लेंगे। अच्छे से प्रेस करने के लिए आपको इस कुशन की ज़रूरत होगी, इससे अच्छे से प्रेस हो जाती है और सारी डार्ट ओपन भी हो जाएगी।
एक बार इस पर अच्छे से प्रेस करने के बाद अब हम इसे एक बार फिर से चेक करेंगे। ये हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसमें नीचे की तरफ इसे फिनिश करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पट्टी ली है। ये पट्टी हमारी टू एंड हाफ इंच की है। इसे हमने फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। तो इस तरीके से पट्टी से आप इसे फिनिश कर सकते हैं। पट्टी जितनी आपको उसकी विड्थ चाहिए आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अब हम इस पर एक टॉप स्टिच और लगाएंगे। तो इस तरीके से मार्जिन हमारा पट्टी की तरफ रहेगा और यहाँ पर हम एक टॉप स्टिच लगाएंगे। अब हम इसे अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करेंगे। यहाँ अंदर हमारी तुरपन होगी तो पहले हम यहाँ पे पाँच नंबर की सिलाई लगा देंगे, बाद में हम उसे खोल देंगे। अब हमें बैक का नेक फिनिश करना है। उसके लिए मैंने फ्यूजिंग पेपर लिया है और यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करी है। उसके बाद हम बैक पार्ट को इस तरीके से अच्छे से इस पर सेट करेंगे और नेक की शेप को ड्रॉ करेंगे। तो जो भी आपकी नेक की शेप है उसे इस तरीके से हम ड्रॉ करेंगे बिल्कुल बराबर। और जो शोल्डर से ऊपर की तरफ है हमें हाफ इंच या एक इंच एक्स्ट्रा रखना है, वो हम बाद में कट कर देंगे। यहाँ पे पट्टी की जो विड्थ है वो हम 1.25 इंच ले रहे हैं। आप 1.5 इंच तक ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लेनी है आपको। अब हम इन सारे पॉइंट्स को आपस में जॉइन कर देंगे और इस पट्टी को कट कर लेंगे। पट्टी को कट करने के बाद हमें इसे प्रेस की हेल्प से फैब्रिक पर पेस्ट कर लेना है। अब हमें इस तरीके से इसे पेस्ट करना है। ऊपर की तरफ हमारा कट टू कट रहेगा एंड नीचे की तरफ हमें हाफ इंच या वन इंच एक्स्ट्रा रखना है और इस तरीके से उसे हम पॉइंट टू फाइव इंच की दूरी पर सिलाई लगाते हुए सारे फैब्रिक को फ्यूजिंग पर इस तरह से पेस्ट कर लेंगे। अब हमें सारे एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। इसके बाद अब हम इसका सेंटर करेंगे और सेंटर पर एक मार्क करेंगे। ब्लाउज़ के बैक पार्ट का भी हमें सेंटर लेना है। ये हमारा बैक पार्ट हो गया। सेंटर से हम सेंटर को मिलाएंगे और इस पर हाफ इंच की दूरी जो हमने मार्जिन में रखी थी ब्लाउज़ की कटिंग करते हुए उतना ही हमें यहाँ पर दबाना है। इसके बाद हम जो है पॉइंट टू फाइव फैब्रिक रखते हुए बाकी का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके निकाल देंगे इस तरह से और इसकी राउंड वाली साइड पे छोटे-छोटे नोचेस लगाएंगे। इसके बाद हमें टॉप स्टिच करनी है। जो मार्जिन है पॉइंट टू फाइव का वो हमारा पट्टी की तरफ रहेगा और पूरे नेक में इस तरीके से हमें सिलाई लगा लेनी है। अब हमारा ये इजीली अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा।
तो इस तरह से ये हमारा फोल्ड हो गया है। बैक पार्ट हमारा रेडी है और इस तरह से यहाँ उठा हुआ आएगा, लेकिन जब हम इसको स्टिच करके पहनेंगे तो ये बॉडी पर बिल्कुल प्रॉपर फिट होगा। ऊपर की एक्स्ट्रा पट्टी हम कट कर दी है। अब हमें ब्लाउज़ के फ्रंट पार्ट को ज्वाइन करना है, तो उसके लिए सबसे पहले इस तरीके से हम Princess cut वाली लाइन को ज्वाइन करेंगे। तो हमें नीचे की तरफ से इसे ज्वाइन करना है और यहाँ हमने हाफ इंच सिलाई के लिए ऐड किया था, तो प्रॉपर उतना ही हमें सिलाई में दबाना है। और यहाँ पर हम छोटा कट लगाएंगे ताकि इजीली इस पर अटैच हो जाए। हमें इन दोनों पार्ट्स को कहीं से भी खींचना नहीं है, दोनों को इस तरह बराबर मिलाते हुए पूरे में हमें हाफ हाफ इंच की सिलाई करके इसे फिनिश करना है। ये देखिए हमारा बिल्कुल बराबर आया है क्योंकि हमने इसे दो तीन बार चेक कर लिया था। तो इस तरह से जब आप चेक करके इसे अटैच करेंगे तो कहीं से भी आपका छोटा या बड़ा नहीं आएगा। सेम दूसरे पार्ट को भी हमें इसी तरीके से अटैच करना है। और ये देखिए बिना प्रेस लगाई हमारा अच्छा सा पफ बन गया है। ये मैंने दूसरा पार्ट भी अटैच कर लिया है। हमारे दोनों पार्ट्स रेडी हैं। अब हम इसके राउंड शेप पे इस तरह से नोचेस लगाएंगे। नोचेस हमें पूरे प्रिंसेस शेप में लगाने हैं। नोचेस लगाने से हम इजीली इसे प्रेस कर पाएंगे। तो इस तरीके से इसे ओपन करके हम अच्छे से इस कट को प्रेस करेंगे। तो नीचे से तो हम इसे नॉर्मली प्रेस करेंगे एंड सेंटर से हम इस कुशन का यूज़ करेंगे इसे प्रेस करने के लिए और अच्छे से इसे ओपन करके हमें इसकी प्रेस लगानी है। प्रेस हमें स्टिच करने के साथ साथ ही ब्लाउज़ में प्रेस करनी है। अब फ्रंट वाली साइड से भी हम इस पर प्रेस लगाएंगे। तो यहाँ हमने पूरे शेप को अच्छे से प्रेस कर दिया है और यहाँ पे देखिए हमारा अच्छा सा पफ बन गया है। अब पूरे ब्लाउज़ में ही हमें प्रेस लगा लेनी है। ये देखिए सेम इसी तरीके से दूसरे वाले पार्ट को भी हमें रेडी कर लेना है प्रेस करके। अब हम फ्रंट पार्ट की एक कटिंग अस्तर पे और करेंगे। तो सेंटर के दोनों पार्ट और Princess cut और इन पार्ट को सेम इसी तरीके से हमें ज्वाइन कर लेना है। अब फ्रंट मेन फैब्रिक वाले पार्ट पर इसे इस तरीके से रखकर अब हम नेक को फिनिश करेंगे। तो हाफ हाफ इंच की दूरी पर इस तरीके से हम इस पर सिलाई लगाएंगे और पॉइंट टू फाइव मार्जिन रखते हुए हम पूरे नेक को कट कर देंगे इस तरह से। अब छोटे-छोटे नोचेस हमें यहाँ लगाने हैं।
और टॉप स्टिच लगाते हुए मार्जिन को अस्तर की तरफ रखेंगे। ये एक्स्ट्रा अस्तर हम इसलिए लगाते हैं क्योंकि हमें फ्रंट वाले पार्ट में पैड लगाने हैं, तो उसको फिनिश करने के लिए हमें ये अस्तर लगाना होता है। तो यहाँ पे ये हमारा नेक भी फिनिश हो गया। अब हम वेस्ट वाले पार्ट को भी इसी तरीके से फिनिश करेंगे। तो यहाँ हमने अस्तर को एक लाइन जितना बाहर रखा है, और वो क्यों रखा है, ताकि हम जब इसे टर्न करें तो हमारा अस्तर मेन फैब्रिक से बाहर की तरफ ना दिखे। तो यहाँ भी हमने हाफ हाफ इंच सिलाई में दबाया है और एक लाइन जितना अस्तर बाहर की तरफ रखा है। तो यहाँ पर हमारा जो वेस्ट वाली साइज़ है वो भी फिनिश हो जाएंगी। यहाँ पे एक दो छोटे कट्स लगाने हैं और यहाँ पर भी हम टॉप स्टिच लगाएंगे और मार्जिन हमारा अस्तर की तरफ रहेगा। तो हमारा नेक और वेस्ट वाला पार्ट फिनिश हो गया है। अब हम इस पर पैड अटैच करेंगे। तो यहाँ हमने ये पैड लिए हैं थर्टी एट साइज़ के। उसके बाद हमें इसका सेंटर कर लेना है। तो इस तरीके से यहाँ पहले एक मार्क करेंगे, उसके बाद दूसरी तरफ से इसका सेंटर करेंगे और यहाँ पर एक मार्क करेंगे। तो यहाँ से हमें पैड का सेंटर पॉइंट मिल जाएगा। दूसरे पैड में भी हमें इसी तरीके से सेंटर मार्क करना है। तो यहाँ पे हमारा सेंटर मार्क हो गया। अब हम इसे कैसे अटैच करना है वो देखेंगे। तो इस तरीके से हम इसे टर्न करेंगे और जो हमारी अस्तर वाली साइड है उस पर हमने प्रिंसेस वाली लाइन पर एक मार्क किया था, नोचेस बनाया था कटिंग करते समय, तो उसी पर हमें इसे अटैच करना है। तो उस नोचेस को पैड के सेंटर में रखकर यहाँ हम इसे अटैच करेंगे। तो हम यहाँ पूरा अटैच नहीं कर रहे हैं, इसे थोड़ा सा ही अटैच कर रहे हैं। तो ये हमारा पैड यहाँ पे अटैच हो गया है। अब हम इसे अंदर की तरफ टर्न कर देंगे। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे वाले पार्ट में भी पैड अटैच कर लेना है। तो ये बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हमारा पैड अटैच हो गया है। अब हम इसे चारों तरफ से जो ओपन वाली साइड है उस पर पॉइंट टू फाइव की स्टिच लगाते हुए इसे पूरा फिक्स करेंगे अस्तर को मेन फैब्रिक के साथ। दूसरे वाले पार्ट में भी हमें इसी तरीके से पैड लगाकर अस्तर को मेन फैब्रिक के साथ अटैच कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा पैड भी बिल्कुल फिनिश हो गया है अंदर की तरफ। अब हमें इसके शोल्डर जॉइन करने हैं। तो शोल्डर जॉइन करने के लिए इस तरीके से हम इसे बैक वाले पार्ट पे फ्रंट से फ्रंट मिलाकर रखेंगे और हाफ इंच की दूरी पर यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो जितना हमें मार्जिन लिया था हाफ इंच उतना ही हमें स्टिच करना है और पीछे की जो बैक वाली पट्टी हमने स्टिच कर रखी है उसे बाहर की तरफ निकाल देंगे। तो यहाँ पर पक्का करके बीच में जो एक लाइन जितना गैप है उसे हम बैक साइड वाली पट्टी से कट करेंगे। अब हम इसे फ्रंट वाली तरफ टर्न कर देंगे और बैक की तरफ से जो हमने स्टिच लगाई थी उसी पर वापस से हमें स्टिच लगाना है।
तो यहाँ पे हमारी शोल्डर पट्टी बिल्कुल अटैच हो गई है। जब हम इसे इस तरह से खोलेंगे तो ये हमारे प्रॉपर बिल्कुल राउंड बनेगा, कोई भी कोना नहीं बना है। तो इसी तरीके से हमें इसे अटैच करना है। अब दूसरा वाला जो पार्ट है वो भी हमें इसी तरीके से अटैच करके कंप्लीट कर लेना है। हमारा नेक भी फिनिश हो गया है, हमारी वेस्ट लाइन भी। अब लास्ट हमारी स्लीव रही है। स्लीव अटैच करने से पहले हम सामने हुक और आई की पट्टी रेडी करेंगे। तो हुक और आई की पट्टी रेडी करने के लिए हमने यहाँ पे पट्टियाँ कट करके रखी हैं। तो एक पट्टी हमारी अस्तर वाली 1.5 इंच एंड दूसरी मेन फैब्रिक और अस्तर दोनों पट्टी कट करनी है और इसकी विड्थ हमने 2.5 इंच रखी है। तो जो अस्तर वाली पट्टी है उसे हमें राइट हैंड साइड से लगाना है। तो यहाँ पे हम इस तरीके से पूरे में पट्टी अटैच करेंगे। ये हमारी हुक वाली पट्टी है। तो ऊपर की तरफ से भी हमने एक इंच छोड़ा है और इसे अंदर की तरफ इस तरीके से टर्न करेंगे। आप चाहें तो रेडीमेड हुक आई पट्टी भी यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर, लेकिन हम नॉर्मली जैसी पट्टी बनाते हैं वही बना रहे हैं। यहाँ पे हम कोना कट करेंगे और इस पट्टी को इस तरह से टर्न करेंगे। अब इसे पीछे की तरफ इस तरीके से फोल्ड करके हमें पाँच नंबर की सिलाई लगानी है, जिसे बाद में हम ओपन कर देंगे। तो इस तरीके से पट्टी को हाफ हमें फोल्ड करना है। अब हम इसे पूरा अंदर की तरफ इस तरह से टर्न कर देंगे और यहाँ भी हम पाँच नंबर की एक बड़ी सिलाई लगाएंगे। बाद में हम इस पर तुरपाई करेंगे। तुरपाई करने के बाद हम ये स्टिच ओपन कर देंगे। अब हमें दूसरी पट्टी रेडी करनी है। तो ये मेन फैब्रिक और अस्तर हमने साथ में कट किया है। अब हम अस्तर के साथ मेन फैब्रिक को पहले अटैच करेंगे इस तरह से। तो पूरी पट्टी में हमें सिलाई लगाकर इसे अटैच कर लेना है। ये हमारी पट्टी रेडी हो गई है। अब इसे उल्टी वाली साइड से हम इस तरीके से अटैच करेंगे और जो भी हमने हाफ हाफ इंच सिलाई के लिए ऐड किया था उतना ही हमें दबाना है इसमें। और ऊपर की तरफ हाफ या पॉइंट सेवेंटी फाइव जितना रखकर हम इसे इस तरह पीछे की तरफ टर्न कर देंगे। अभी हमें इसे आगे की तरफ इस तरह से टर्न करना है और उसके बाद हम इस पर एक टॉप स्टिच लगाएंगे और जो हमारा मार्जिन है वो पट्टी की तरफ होगा। तो इस तरह से हमारी पट्टी अटैच हो गई। अब इसे इस तरह से एक बार हाफ इंच, उसके बाद इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे तो टोटल हमारी वन इंच से भी कम पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच की हमारी ये आई वाली पट्टी बनेगी। अब हम इसे इस तरह से इस पर टॉप सिलाई लगाएंगे और इसे इसके साथ अटैच कर देंगे।
ये हमारी आई वाली पट्टी बनकर रेडी है। अब हम इस पर एक स्टिच और लगाएंगे। हमें ओनली वन पैर के स्टिच लगानी है इस पर। यहाँ पर ये हमारी पट्टी कंप्लीट है। अब हमें इसे एक बार चेक कर लेना, ये बिल्कुल हमारी बराबर आ रही है। अब हम स्लीव अटैच करेंगे। तो स्लीव अटैच करने से पहले इसके बॉटम को फिनिश करना है। तो यहाँ पे हमने वन एंड हाफ इंच की पट्टी कट की है और इसे इस तरीके से पहले एक सिलाई लगाएंगे। हाफ हाफ इंच ही हमें दबाव लेना है यहाँ पे। उसके बाद इस तरह से टर्न करके एक टॉप स्टिच और लगाएंगे इस पर। मार्जिन हमारा पट्टी की तरफ रहेगा। अब हमें इसे इस तरीके से फोल्ड करना है हाफ इंच। उसके बाद इसे प्रॉपर पूरा अंदर की तरफ टर्न करेंगे। हमें इतना टर्न करना है कि हमारा एक लाइन जितना मेन फैब्रिक बाहर की तरफ दिखे, इस तरह से। बाद में हम इस पर तुरपाई करके इस स्टिच को ओपन कर देंगे। अब हमें स्लीव का इस तरह से सेंटर करना है। उसके बाद सबसे पहले हम साइड वाले पार्ट को नाप कर देखेंगे कि हमारा बिल्कुल बराबर है या नहीं। तो 1.5 इंच हमें सिलाई में दबाव देना है, तो उतना तो हमारा ये प्रॉपर बराबर होना ही चाहिए। तो यहाँ से हमारा 0.25 से भी कम जो आ रहा है एक्स्ट्रा, उसे हम कट करके इस तरह से निकाल देंगे। जब हम इसे बराबर ज्वाइन करेंगे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये हमारा प्रॉपर 1.5 तक बराबर आ रहा है। दूसरी तरफ भी इसी तरीके से हम करेंगे। अब हमें आर्म होल का भी सेंटर निकालना है। तो जहाँ शोल्डर जॉइन है वो हमारा आर्म होल का सेंटर नहीं है, हमें आर्म होल का सेंटर इस तरह से बराबर मिलाते हुए निकालना है। ये हमारा शोल्डर से पीछे की तरफ आ रहा है और यही हमारा आर्म होल का सेंटर होगा। अब हमें इसमें स्लीव अटैच करनी है। स्लीव अटैच करने के लिए हम इसे साइड से अटैच करना स्टार्ट करेंगे। तो जो मार्जिन हमने हाफ इंच का स्लीव में रखा था उतना ही हमें दबाव लेना है। तो यहाँ पे स्लीव को और फ्रंट वाले आर्म होल को मिलाते हुए हमें इस तरह से हाफ हाफ इंच की दूरी पर स्टिच लगानी है। दोनों फैब्रिक हमारे बराबर होने चाहिए। और ये जो सेंटर पर हमने मार्क किया था स्लीव का सेंटर और हमारे आर्म होल का सेंटर दोनों प्रॉपर मिलने चाहिए। पूरी स्लीव को इसी तरह से हमें हाफ हाफ इंच की दूरी पर अटैच करना है। अब इसकी बैक वाली साइड पर भी हम इसी तरीके से इसे अटैच करेंगे।
और देखिए ये हमारी बिल्कुल बराबर आई है क्योंकि हमने इसे रीचेक कर लिया था। ये हमारी पूरी स्लीव अटैच हो चुकी है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरी स्लीव भी अटैच कर लेनी है। यह हमारी स्लीव प्रॉपर तरीके से अटैच हो गई है। अभी एक बार हम इस पर प्रेस लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमें मार्जिन को स्लीव की तरफ रखते हुए प्रॉपर अच्छे से प्रेस लगा लेनी है। दोनों स्लीव पर हमें प्रेस लगानी है और जो स्लीव का सेंटर वाला पार्ट है उस पर हम कुशन यूज़ करके प्रेस लगाएंगे ताकि ये अच्छे से प्रेस लग जाए इस पर। अब हमारा लास्ट जो है साइड फिटिंग रह गया है। स्लीव पर हमने ओवरलॉक भी कर लिया है। तो साइड फिटिंग के लिए हमें कुछ भी नहीं करना है। जो हमने 1.5 इंच मार्जिन रखा था उतने पे हमें मार्क करना है। दोबारा से हमें ब्लाउज़ को रीचेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे हमने स्लीव पे और साइड में 1.5 इंच पर इस तरह से मार्क किया और इसी पर हम स्टिच लगाएंगे। तो दोनों को प्रॉपर बराबर मिलाते हुए हमें 1.5 इंच पर स्टिच लगानी है। तो यहाँ हम दोनों फैब्रिक को बराबर मिलाएंगे और जो हमारी आर्म होल वाली लाइन है वो हमारी दोनों बराबर मिलनी चाहिए इस तरह से। और 1.5 इंच 1.5 इंच पर ही हमें स्टिच लगानी है। यहाँ पर हम लॉक कर देंगे। तो ये देखिए हमारी स्टिच लग गई है। अब हम 0.25 इंच पर एक और स्टिच लगा देंगे। अगर हमें थोड़ा लूजिंग चाहिए तो हम उसको खोल सकते हैं फर्स्ट वाली को। इसी तरह से हमें दूसरे पार्ट पर भी स्टिच लगा लेनी है बराबर मिलाते हुए। यहाँ हमने दोनों पार्ट पर 1.5 इंच की स्टिच लगा दी और ये हमारे आर्म बिल्कुल प्रॉपर बराबर मिल गए हैं। तो यहाँ हमारा ब्लाउज़ कंप्लीट है। लेकिन जब हम ये इस तरह से रखते हैं इसे तो यहाँ बीच से हमारा उठा हुआ होता है। इसको हटाने के लिए आपको क्या करना है, इसे टर्न करके जो ये साइड वाली लाइन है इसे हम ओपन कर देंगे। तो साइड की इतनी सिलाई हम खोल देंगे जहाँ तक हमारी स्टिच है वहाँ तक दोनों पार्ट्स की इस तरह से। अब हम इसे जब ओपन करेंगे तो यहाँ पे हमारा ब्लाउज़ उठा हुआ नहीं होगा और ये पहनने में भी हमें बहुत ही कंफर्टेबल होगा। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल उठा हुआ नहीं है। दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके से करेंगे। ये हमारा ब्लाउज़ कंप्लीट हो गया है। लास्ट फाइनल हम इस पर प्रेस करेंगे और जो हमारा मार्जिन है उसे हम बैक साइड की तरफ जाने देंगे। तो ये यहाँ पे स्लीव पे सब जगह से हम प्रेस करेंगे और इस पर तुरपन कर लेंगे और जो हमने फाइव नंबर की सिलाई लगाई है बड़ी सिलाई उसे ओपन कर लेंगे। आपको ये ब्लाउज़ की stitching कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो उसे भी आप कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.